गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं आज आपके साथ वेस्टीज ओनलाइन ओर्डर कैसे करते हैं उसके उपर जानकारी शेयर करने जा रहा हूँ एक-एक स्टेप्स यहां पर बताऊँगा तो प्लीज ध्यान से देखिए और ओनलाइन ओर्डर का फाइदा उठाईए Firstly प्लेज टोर में जाके हमें एप को डाउनलोड करना है प्लेज टोर में आप यहां पर लिखेंगे वेस्टीज पी ओएस पी ओएस का मतलब होता है पॉइंट ओफ सेल Vestige POS ऐसा app रहेगा ये color का यहाँ पे इस mobile में installed है इसलिए यहाँ पे option नहीं आ रहा है install का यहाँ पे इस mobile में app installed है already तो अभी मैं इसको open करने जा रहा हूँ ये Vestige POS का app है शुरुवात में आपको आपका distributor ID और password डालना है ये मैंने मेरा ID और password डाल दिया है अभी login हो रहा है login करने पे आपको ऊपर आपका नाम आपका ID नमबर दिखाया जाएगा ऊपर ये bell icon जो है वो notification सौट आफ काम करता है चार icons है order my orders add distributor कोई नए distributor को add करना है तो order करोगे तो आपको सबसे पहला आपके details लोड हो रहे है अभी फिलाल addresses के साथ आपका distributor ID उपर आएगा आपका नाम आएगा कूरियर में आपका जो address आपका डाला है जब फॉर्म फिल करते वक्त वो आपको दिखेगा इसमें आपको कूरियर होगे आपको products अगर आपको products को कूरियर नहीं करना और खुदी आके आपको लेना है offices से तो आपको self पे click करना है self पे click करोगे तो आपका जो nearest branch office होगा I repeat branch office DLCP नहीं branch office होगा जैसे मेरे गर से नजदीक है गाटको पर का office तो यहाँ पे नीचे address दिखा रहा है गाटको पर का office तो अगर आप यहाँ से order ऐसे place करते हो तो order place हो जाएगा आपको गाटको पर office या कोई भी आपका branch office होगा वेस्टीच company का वहाँ पे directly आपको जाके collect करना है तो हम बढ़ते हैं courier का option लेके यह online है तो हम expect करते कि online हो तो घर पे delivery हो मीचे आपको change address भी दिया है अगर आपको कोई और address पे delivery करवानी हो तो उस और address पे भी आप delivery करवा सकते हो change address के माध्यम से अब हम order करते हैं यहाँ पे देखिए यहाँ पे पूछा गया है are you sure you want to go with this address मतलब की vestige ने इतना ध्यान रखा है कि हमें अगर आपका address confirm है कि वो भी आपको फिर से पूछा जा रहा है तो हमें प्रोसीड क्लिक करना है यह categories load हो रही है थोड़ा सो समय लग सकता है depending आपके internet की speed के उपर हो यहाँ पे देख सकते हो आप आपको सब categories मिल रहे हैं यहाँ पे all categories करोगे तो यह सब categories के एक साथ products के जानकारी मिल जाएगी अगर आप specific categories से product लेना चाहते हो जैसे सिर्फ agriculture product है यह सिर्फ air purifier या ayurveda products या business tools color cosmetics health food health supplement home care ऐसे अलग-अलग categories भी यहाँ दी गई है तो जो categories के माध्यम से आप लेना चाहते हो वह ले सकते हो या तो all categories click करोगे तो आपको यहाँ पे हर एक item हर एक category का item दिख जाएगा आपको almost more than 250 products आपको यहाँ पे मिल जाएगे जो भी product sold out रहेगा यहाँ पे ऐसा tag रहेगा sold out का और आपको उसको select करने का option नहीं होगा जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो Westige crepe sari and Westige distributor laptop bag यह sold out है तो यहाँ पे आपको right hand side पे कोई option नहीं है wherein नीचे यह mom के जो brushes दिख रहे है उसके पास sold out का tag नहीं है यहाँ पे options है तो आप ऐसे करके select कर सकते हो one two three four जितने भी आपको चाहिए आप जैसे जैसे select करते जाओगे वैसे वैसे यहाँ पे आपका total भी बरता जाएगा देखिए अभी 980 है मैं एक और brush select करता हूँ देखिए one thousand four seventy because इसकी डीपी प्राइज है four hundred and ninety हर एक category का यहाँ product है हम सिर्फ यह एक example के तौर पे बता रहे है आपने फिलाल यह order place कर दिया है अभी एक और मैं product add कर दिता हूँ कॉमी बाटिक्स जो हमारा नया product है total हो गया one thousand nine twenty इदर नीचे दिखा रहा है अभी हम next दबा के इसको proceed करते हैं यहाँ पे आपका आपका shopping का जो काट है वो दिख रहा है क्या क्या आपने select किया है उसकी price उसका quantity दोनों भी यहाँ पे आपको clear दिखा रहा है नीचे नीचे आपको option आ रहा है promotions and voucher का आप देख सकते हैं नीचे option है promotions and voucher आप उसको view भी कर सकते हो अभी फिलाल कोई promotion और कोई voucher नहीं है अगर आपको यह gift voucher कुछ है आपके पास वह आप use कर सकते हो जैसे कि consistency voucher है और आपके कोई और voucher रहेंगे तो तो मैं फिलाल proceed करता हूं यहाँ पे आपको option दिया गया है proceed करके online payment का online payment यहाँ पे option है आप देखेंगे online payment के सामने 0.0 लिखा हुआ है यहाँ पे आपको आपको आके क्लिक करना है आप सिर्फ klik करोगे तो आपका total amount जो भी आपको पे करना है वह यहाँ पे आपको देख जाएगा अगर आपको वापिस review करना है आपके details के क्या-क्या order की है तो vue details पे click करोगे तो आपको quantity के साथ आपने क्या order किया है वो आपको दिख जाएगा आपका PVB दिख रहा है यहाँ पे नीचे आप इसके फिर place order करोगे तो आपका order placed हो जाएगा और आपको एक log id log distributor id create हो जाएगा thank you for placing the order order number आ गया है delivery delivered ओके delivery हो जाएगी आपकी यह delivered कहां से हो रहा है वो भी दिखा रहा है अभी आपको अभी payment करना है इसके अंदर अगर आपको payment करना है online में तो फिर से आपको यह screen पे automatically app लेके आएगा तो आपको my orders पे click करना है my orders पे click करोगे तो आपको यहां पे options है today week month मतलब आपने मन्थ में कितने orders किय वो भी आप देख सकते हो, week में कितने orders किय वो भी देख सकते हो, और आज कितने orders किय वो भी आपको दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आपको सब details में दिख जाएगा, order number, status उसका क्या है, total amount, कितना पे करना है, नाम, आपने कभी order place किया है, log number, कौन सा branch है, सब चीज आपको यहाँ पे मिल जाएगा, product की details चाहिए, तो वो भी आपको फिर से यहाँ पे दिख जाएगी, यहाँ पे एक option दिया गया, unpaid, के उपर एक check box है, इसको आप अगर check box को click करते हो, तो यहाँ पे आपको एक option आजाता है, कितना amount pay करना है, अगर आप यहाँ पे click करते हो, pay, तो आपको option आएगा नीचे, payment details का, यहाँ पे आपको courier charges भी बता रहा है, total amount to be paid, 1920 मेरा product का amount था, प्लस 65 रुपीज आपको courier charges भी है, और पूछ रहा है आपको, do you want to proceed further, तो आपको यह total आपको बताने के बाद, आपको एक और बार पूछेगा, do you want to proceed further, तो yes करना है आपको, तो आपको आपके payment gateway पे पहुचा देगा वो, यहाँ पे आपको option दिया गया है, pay tm net banking, तो आपको जो option आपके बढ़िया लग है, वो आपको यूज करना है, pay tm से भी यूज कर सकते हो, debit card भी यूज कर सकते हो, उसका number दालके है, credit card, beam, upi, net banking, यह pay करने के बाद, आपको directly successful का receive, automatically आपको सामने देखेगा, और आपको SMS भी आ जाएगा, बस आपको जो successful का जो देखेगा, वो आप screenshot ले सकते हो, या तो फिर SMS के द्वारा, आप इसको order place confirm हो सकता है, आपका order, तो यह था, एक छोटा सा तरीका, जिसमें हम आज की जमाने म जो online shopping करते है, बस उसी तरीके से, वेस्टीज में भी आप मजे ले सकते हो, order, order place कर सकते हो, online shopping का, thank you, thank you, wish you well